अहान का हेलिकॉप्टर वहां से सीधा जंगल से घिरेख बड़े से फार्म हाउस के बाहरा करो गार्ण हेलिकॉप्टर की अवाज सुनते ही फार्म हाउस के बाहर तैनात सबी सीक्योटी गार्ट्स तोरंथ ही छ।कंने हो ग barr एक सिक्योटी गार्ट ने चल्दी से जाकर तविश को खबर दी बॉस एक हेलिकॉप्टर हमारी लोकेशन में उतर रहा है पदा करो कौन है वो जो बिना इंफॉर्म कि तविश के एरिया में घुसने की कोशिश कर रहा है तविश ने तुरंत ओडर दिया तविश का ओडर सुनते ही सिक्योटी गार्ट तुरंत ही चेक करने लगे हेलिकॉप्टर से आहान को उतरते देख वो तविश से बोले बॉस मेसर आहान रॉय आये हैं और वो अकेली ही है अहान का नाम सुन कर तविश एक पल के लिए चौक गया और धीरे से बुदबुद आया अहान लेकिन फिर वो तुरंत अपने एक्स्पेशन चेंज करते हुए भोला आने दो उसे कोई नहीं रोकेगा उसे ओके बॉस तभी अहान मेंगेट से चलते हुए अंदर आया इस वक्त वो बहुत ही गुस्से में था तविश के सारे सिक्योटी गार्ट्स चुप चाप खड़े होकर उसको देख रहे थे किसी में भी उसे रोकने की हिम्मत नहीं थी जैसे ही वो लिविंग रूम में आया उसने देखा कि तविश सामने ही उसकी तरफ पीट करके खड़ा हो रखा था उसके कदमों की आवाज सुन कर तविश पिना मुड़े ही बोला वेल्कम मिस्टर आहान रॉय वेल्कम उमीद नहीं थी कि हमारी दूसरी मुलाकात इतनी जल्दी होगी सुनाया तुमारे साथ कोई हाथसा हुआ उफ, काफी अच्छी किसमत है तुमारी जो तुम बच गए ये कहते हुए उसने आहान की तरफ पलटते हुए एक स्माइल दी ही थी कि तभी आहान का गुस्से से भरा एक सोरदार पंच उसके मुह पर पड़ा तुमारे हिमत कैसे हुई इतना भद्दा मजा करने की अहान ने तविश का कॉलर पकड़ते हुए का अहान का पंच पड़ते ही तविश के हूटों के किनारों से खून आने लगा था उसने अपनी उंगलियों से अपने होट से निकलते खून को साफ किया और हस्ते हुए बोला हाँ सुना मैंने तुमारे साथ वो तुमारी सू कॉल डिजाइनर भी मरते मरते बची है क्या नाम तो उसका हाँ याद आया शारवी जैसे अहान ने तविश के मुँँ से शारवी का नाम सुना अहान का खून खौल उठा और वो फिर से तविश को एक मुक्का मारते हुए बोला अपनी कंती सपान से उसका नाम भी मतले ना ये सुनकर तविश हसते हुए ही बोला एक मामूली सी डिजाइनर को बचाने के लिए तुम खुद समंदर में कूद कए वो भी शाक के सामने है वो तुम्हारी डिजाइनर ही है ना या फिर कुछ और वैसे तुम्हारी तड़प देखकर तो ऐसा लगता में सर रॉय कि बहुत ही गहरा प्यार है जो उसके लिए तुम सीधा मेरे दर्वाजे तक आ गए वो भी अकेले वैसे आहान दाद देनी होगी तुम्हारी हिम्मत को अकेले आयो तुम तुम्हारे लिए मैं अकेला ही काफी हूँ ओ आहान मैं तुडर क्या कही हान तुम्हें ऐसा तो नहीं लग रहा की उसे समंदर में मैं नहीं धख्खा दिया था ये कहकर तविश जोर जोर से हसने लगा उसकी बात सुनकर और उसे ऐसे हसते देख आहान का गुस्सा आउट ओफ कंट्रोल हो गया और वो एक के बाद एक तविश को पंच मारने लगा तविश को ऐसे मार खाते देख उसके बोडिगार्ट उसे बचाने के लिए आगे बड़े ही थे तभी तविश अपना एक हाथ दिखा कर उन्हें रोकते हुए बोला कोई आगे नहीं आएगा ये मेरे और आहान के बीच की लड़ाई है और इसे खत्म भी हम दोनों में से कोई एक ही खरेगा ये कहकर तविश ने भी आहान के मुह पर एक मुक्का मारा जिससे आहान लड़ खड़ा कर एक कदम पीछे हो गया अब उन दोनों के बीच की हाथा पाई शुरू हो चुकी थी कभी आहान तविश पर भारी पड़ता तो कभी तविश आहान पर आहान की मार से तविश लड़ खड़ा कर नीचे गिर गया कि तभी आहान ने अपनी कमर से गन निकाल कर उसके माथे पर रखते हुए का अगर शारवी को कुछ भी हो जाता ना तो मैं तुझे ऐसी मौत देता कि तेरी रूख कहाँ पुछती मैंने एक बार तुझे जंदा चूनने की गलती कर दी थी तविश लेकिन लेकिन इस बार नहीं आज मैं हमेशा हमेशा के लिए तेरा करसा खत्म कर दूँगा मजे अफसूस होता है कि तुझे मेरा दोष्ट था ये सुनकर तविश मुस्कुरा का रहान की आँखों में आखे डाल कर बोलता है तो मैं वाकरी में ऐसा लगता है शारवी को मैंने मारने की कोशिश की है तो चला गोली आहान और उतार दे सारी की सारी गोली मेरे सीने में लेकिन मैंने पहले भी कहा था और आज भी कहूंगा ना मैंने पहले उसे मारा था और ना आज शारवी को मारने की साजश में मेरा कोई हाथ है बेशक मैं तुझे हारते हुए देखना चाता हूँ पर मैं इतना इतना पे बुस्तल नहीं कि इसके लिए मैं किसी मासूम लड़की की चान लेने की खोशिश करूँ तविश की ये बात सुनकर रहान एक पल के लिए खामोश हो गया और उसकी पकड़ अपनी गन से थोड़ी धीली हो गई लेकिन अगले ही पल घुस्से से अपनी उंगलियां ट्रिगर पर रखते हुए वो बोला मैं चाहूं तो अभी कि अभी ये सारी खोलियां तेरे भेजे में उतार सकता हूँ और एक सेकंड नहीं लगेगा मुझे पर अभी मेरे पास कोई सुबूत नहीं है तेरे खलाफ इसलिए तुझे संदा छोड़ रहा हूँ लेकिन अगली बार अगर तुने शार्वी की तरफ आख उठा कर भी देखा न या तेरी वज़ा से उसे एक खरोच भी आई तो आई स्वेर तवश वो दिन तेरी सिंदकी का आखरी दन होगा ये कहकर अहान ने तवश को पीछे की तरफ धक्का दिया और वहां से वापस जाने लगा उसको जाता देखता विश समीन पर पड़े-पड़े ही चिला कर बोला तुम मुझे इसले नहीं छोड़ रहा है आहान कि तुमारे पास कोई सुबूत नहीं है बल्कि तुम मुझे इसले नहीं मार सके क्योंकि कही ना कहीं तुमारा दिल भी जानता है कि मैंने उसे नहीं मारा, नहीं मारा था मैंने उसे, वहना जैसा आहान रॉय को मैं जानता हूँ, वो किसी भी अपने को नुकसान पहुचाने वाले को नहीं छोड़ता, कभी नहीं छोड़ता, और यहां तो तुम्हारे प्यार की बात है, पर अफसोस कि तुमाज तक नहीं जान पाए आहान तुमाज तक नहीं जान पाए लेकिन आहान ये सुनकर भी बिना पीछे मुड़े वहां से सीधा निकल गया आहान के वहां से जाते ही तविश के बॉड़ी गाट्स ने उसके पास आकर उसे खड़े होने में उसकी मदद की तविश के निगाएं अभी भी उसी तरफ थी जहां से आहान भार कया था वो खुद से ही बोल रहा था मैंने उसे नहीं मारा था आहान मैं उसे मार यह नहीं सकता था और ये बात तुम भी अच्छी तरीकी से समझते हो आज भी शक मैं तुम्हें हारते हुए देखना चाहता हूँ जगते हुए देखना चाहता हूँ लेकिन तुम्हें मरते हुए कभी नहीं याद और नहीं तुम्हें अपने फ्यार के लिए तड़ते हुए मैं नहीं जानता कि वो कौन था जिसने यह सब किया लेकिन अब मैं ये पता लगा कर रहूंगा कि इसके पीछे कौन है क्योंकि मुझे आज भी याद है वो दिन जब हम पहली बार मिले थे और मेरे लिए थे अंजान होकर भी सब से लड़े थे ये कहते हुए तविश उन दिनों में पहुँच गया जब वो आठ साल का था और वो पहली बार अहान से मिला था आठ साल के मासूम से तविश का अपने स्कूल में आज पहला दिन था यूनिफोर्म पहले आखों पर छोटी गोल्फरिम का चश्मा लगाए और अपनी छोटी सी साइकल को चलाते हुए तविश जैसे स्कूल में एंटर हुआ तब ही उसको देखकर एक लड़का अपने दोस्त से बोला ये कहकर रौनी अपने चार दोस्तों के साथ उस और जाने लगा रौनी शेहर के जाने माने बिजनिसमैन का एकलोता बेटा था एकलोता होने के कारण घर में उसको कोई कुछ नहीं कहता था और उसकी हर्जद मिंटों में ही पूरी हो जाती थी जिसके कारण वो काफी बिगड़ गया था पूरे दिन अपने दोस्तों के साथ मस्ती करना और दूसरे बच्चों को परिशान करना यही उसका काम था जैसे ही तविश अपनी साइकल से उतरा के तभी रौनी और उसकी गैन ने उसका रास्ता रोक लिया ए चश्मेश सुन नाम क्या है तेरा रौनी ने बड़े अकड़ से का तविश तविश ने घबराते हुए थीरे से का तविश क्या अरे देखो सब लोग इसे तो ठीक से बोलना भी नहीं आता और यह हमारे स्कूल में पढ़ने आया है रौनी ने हसते हुए का ये सुनकर उसके बागी सभी दोस्त भी हसने लगे तब ही रौनी फिर सिया करते हुए बोला ए चश्मेश तुने हमारी दोस्त की जगा पर अपनी साइकल खड़ी की है जद अड़ा इसको वरना अभी तेरी साइकल और तुछे तोनों को स्कूल के बार फिकवा दूगा रौनी के इतना कहते ही उसके गैंग के लोग अपने बाजू उपर करते हुए आगे की तरफ बढ़ने लगे सीधा साधा और कम से कम बोलने वाला तविश उन सब के ऐसे बोलने से काफी डर गया था इसलिए बेचारा चुप चाब बिना कुछ कहे वहां से अपनी साइकल हटाने लगा जैसे ही वो वहां से मुड़ा तब इरौनी ने अपना पैर अड़ा कर उसे नीचे गिरा दिया तविश के जमीन पर गिरते ही उसका चश्मा भी उसकी आँखों से हट कर नीचे गिर गया चश्मा जमीन पर गिरते ही रौनी ने उसका चश्मा उठा लिया अरे ये देखो इस चश्मिश को तो थीक से दिखाई भी नहीं देता है देखो कैसे गिर गया ये कहकर सभी जोर-जोर से हसने लगे और बाकी सब दोस्त भी तविश का मजाग बनाते हुए उस पर हसने लगे मेरा चश्मा मुझे वापस दो मेरा चश्मा दो तविश अपना चश्मा उनसे वापस मांगने लगा बिना चश्मे के उसे सब चीज़े धुंदली नजर आती थी रॉनी ने अपना हाथ आगी करते हुए का तवेश अपना चश्मा लेने के लिए उनकी तरफ आगे बढ़ा लेकिन रॉनी ने चश्मा वापस नहीं किया बल्कि हसते हुए अपने दोस्त की तरफ उच्छाल दिया ऐसे ही उसके सारे दोस्त मिलकर उसे परेशान करने लगे जब भी वो अपना चश्मा वापस लेने किसी के पास जाता तो वो उसे दूसरे की तरफ उच्छाल देता और जोर-जोर से हसने लगता इसी बीच तविश नीचे गिर गया और रोने लगा रोनी ने एक बार फिर से चश्मा अपने दोस्त की तरफ उच्छाला लेकिन तभी एक हाथ आ गया आया और उसने चश्मे को कैच कर लिया और आगे बढ़ते हुए रोते हुए तविश के आँखों में वो चश्मा लगा दिया तविश ने सर उठा कर देखा तो लगभग उसके उम्र का ही ये क्यूट सा बच्चा अपने हाथ बांधे गुस्से से रोनी और उसके दोस्तों को इगूर रहा था दूर रहा उससे और उसे परिशान करना बंद करो वो बच्चा रोनी और उसके दोस्तों को घूरते हुए बोला तो भी रोनी बोला एक अहान हम तेरे मामलों में टांग नहीं अडाते तू भी हमारे मामलों से दूर रहे तुमारी आदत गई नहीं दूसरों के मामले में टांग अडाने की और तुमारी आदत भी नहीं गई, तुसरा को परिशान करने की, तुम भी दोड़ा उससे अहन ने का, तो रोणी अहन के पास आकर बोला और अगर मैं ना रहूं, तो, तु क्या कर लोगे तुम, बलो बलो, क्या कर लोगे, हैं, हिम्मत है तुम बै कुछ करने की जैसी रोणी ने ये का, अहन ने एक जूरदार पंच रोणी को मारा, जिससे रोणी लड़ खड़ा कर जमीन पर गिर गया ये देखकर तो रोणी के सारे दोस्त तुरंत ही रोणी को वहाँ छोड़ कर, अपनी अपनी क्लास की तरफ भाग गये तुमने मजे मारा? अभी बताता हूं तुझे ये क्याकर रोणी जैसे ही उठा, तभी उसने देखा कि एक टीचर उसी की तरफ आ रही थी टीचर को उस तरफ आता देख, रोणी भी तुरंत वहाँ से भाग गया तभी अहान ने जमीन पर गिरे तविश को उठाने के लिए, अपना एक हाथ उसकी तरफ आगे बढ़ाया तविश उसका हाथ थाम कर उठकर खड़ा हो गया, और अपना चश्मा ठीक करते हुए बोला ये सुनकर अहान उसका कॉलर ठीक करते हुए बोला स्ट्रॉंग बनो, और अपने लिए लड़ना सीखो, हर बार तुम्हें बचाने मैं नहीं आउँगा और ये कहकर अहान वहां से जाने लगा, तभी तविश उसे रोकते हुए बोला ही, हाई, मेरा, मेरा नाम तविश है, और मैं बोट स्टेंदर्ड में हूँ जैसी तविश ने सुना, आहान भी उसी की क्लास में है, वो खुशी से उचल पड़ा तो क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे, मैं या नहीं हूँ, मेरा कोई भी दोस्त नहीं है मैं रिष्टाव में नहीं पड़ता, और अगर पड़ता हूँ, तो उम्रभा निभाने में विश्वास रखता हूँ आहान ने बिना किसी एक्स्पेशन के तविश की तरफ देखते हुए का, और ये कहकर वहां से जाने लगा उसको जाता देख तविश पीछे से बोला ए रुको, अगर तुम उससे दोस्ती करोगे, तो मैं सिंद की भर मरते दम तक अपनी दोस्ती निभाऊँगा ये सुन का रहान बिना पीछे मुड़े ही, चलते चलते बोला क्लास का टाइम हो गया है, लेट हुआ तो मैं क्लास में एंट्री भी नहीं देगी और ना ही मेरे बगल वाली सीट मिलेगी, इसलिए बाते बंद करो और जल्दी से मेरे पीछे आओ हे, हे, इसका मतलब तुमने मेरी फ्रेंज़ब एकसेट कर ली ये कहकर तविश्टुरं ती खुश होते हुए अहन के पीछे दौड गया और उसका हाथ थाम लिया और दोनों साथ साथ ही क्लास में जाने लगे दूसरी तरफ सेकंड क्लास के बच्चों के बीच अचाना की शोर मचना शुरू हो गया था एक बच्चा चलाते हुए बुला ए राजू, ए पिंकी, राहू लंचली, वो देखो, सनम आ रही है क्या, सनम आ गई, सनम, कहा है सनम सारी लड़के आपस में चिलाने लगे और जोर-जोर से हसने लगे तभी क्लास रूम में एक 6 साल के छोटे से गोलू-मोलू बच्चे ने एंट्री ली गोरारंग, चबी चिक्स, माथे पर विखरे बाल स्कूल यूनिफॉर्म पहने वो बच्चा, बहुत ही क्यूट लग रहा था तभी एक छोटी सी लड़की शर्माते हुए बोली हे सनम, तुम आ गए क्या तुम आज भी मेरे लिए चोकलेट लाए हो? देखो, मैंने आज भी अपनी डेस्क पर तुम्हारे लिए खाली जगा छोड़िये उस क्रिश को भी नहीं बैठने दिया तभी वो लड़का उस लड़की को देख, अपने बालों में हाथ फेरते हुए बोला उफ, सनम नहीं, एसार, इस एसार मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है मुझे सनम नहीं, एसार बोला करो, खुशी अगर तुमने मुझे फिर से सनम बोला तो मैं प्रिया के पास वाली सीट पर बैठ जाऊँगा और अपनी चॉकलेट भी उस से ही शेयर करूँगा फिर और उस ही अपनी गर्फिर्ण बना दूँगा ये सुनकर वो लड़की बोली ओके-ओके, एसार, मैं आप तुम्हें एसार ही बोलूँगी पर तुम प्रिया के पास मत बैठना तुम्हारी गर्फिर्ण तो मैं ही हूँना ओके, तब चलो ये कहकर एसार उस लड़की का हाथ पकड़कर अपनी सीट की तरफ बढ़ गया थोड़ी देर में उनकी ग्लास नीचर आकर उनकी प्रिजन्ट लगाने लगी और फिर जैसे सनम का नाम आया तो सारे बच्चे जोर-जोर से हसने लगे जिसकी बज़ा से एसार मायूसी से अपना सर चुका कर बैठ गया तब ही एक लड़के की पीछे से आवाज आई मेरे दोस्त का नाम सनम नहीं एसार है मेम एसार, समझ गई ना आप इसलिए आज से आप भी उसको एसार बुलाईए ये सुनकर मेम उस बच्चे को देख कर उसे अपने पास बुलाते हुए बोली इधर आओ आओ इधर, जल्दी आओ तब ही वो बच्चा बड़े ही आराम के साथ अकड़ते हुए आगे आते हुए बोला अब आपको इतनी सी बात के लिए ये मुझे गले लगाकर ठैंक्स बोलने की ज़रोत नहीं है मैम तब ही उस लड़के के गाल पर एक सोर से चाटा पड़ा चटाक मैम उसको डाटते हुए बोली तुमसे किसे ने पूछा? मुझे बताओगे तुम किसका नाम क्या है? पढ़ाई तो तुमसे होती नहीं है जाओ जाकर क्लास के बाहर हाथ उपर करके खड़े हो जाओ तब ही वो लड़का अपना गाल सेहलाते हुए बोला ये मैम के नासुख दिखने वाले हाथ थोड़े की तरह क्यों पढ़ रहे हैं? ये कहकर वो मुह लड़काते हुए चुप चाप क्लास से बाहर जाने लगा तब ही उसके पीछे-पीछे एसार भी क्लास से बाहर जाने लगा ये देखकर टीचर बोली अब तुम कहा जा रहे हो सनम? वो हैपी बाहर अकेले ख़़ए ना मैं अनहपी रहेगा ऐसे तो तो मैं उसके साथ जा रहा हूँ और मैं मिट्स एसार नॉट सुनम एसार ने बड़ी मासूमी के साथ का एसार की बात सुनकर टीचर उसे घूरते हुए बोली निकलो, तुम भी क्लास से बाहर निकलो आज ही प्रिंसिपल से तुम दोनों की शिकायत करनी पड़ेगी ये कहकर टीचर ने एसार को भी क्लास से बाहर कर दिया क्लास के बाहर ख़ड़ा हैपी एसार से बोला एक बात बताओ मेरे दोस्त तुमारा नाम सेनम रखा तो रखा किसने आज तक तुमने ये बात मुझे नहीं बताई क्या वजा है इसके पीछे जो तुमने मुझे से चुपाई ये सुनकर रहसार मू लटकाते हुए बोला मेरा नाम मेरी दादी ने रखा है मेरी दादी हिंदी फिल्मों की बहुत बड़ी शौकीन है और बहुत प्यार करते हैं तुमको शनम मेरी दादी का फेवरिट सौंग है और जब भी खुश होती है तो कही गाना गुनाती है जब मैं पैदा हुआ तो नर्स ने दादी के हाथ में मुझे देते हुए पूछा लेकिन मेरी दादी मुझे देख कर इतनी खुश हुई कि उनों ने नेस की बात भी नहीं सुनी पर प्यार सी मेरा माथ था चुमते हुए गाना काने लगी बहुत प्यार करते हैं तुमको शनम अर सनम वर्द उनों ने इतनी जोर से बोला इतनी जोर से बोला कि नर्स को लगा कि मेरा नम ही सनम रखना है बस पर क्या था मेरी बट सर्टिफिकेट पर मेरा नम पड़किया अर प्र दादी ने भी चेंज नहीं करने दिया दादी मेरा अडमेशन कराने स्कूल आई थी ठीकि मेरी माम के पास तो मिलने ताइम ही नहीं है और दादी प्यार से मुझे सनम ही कहकर बोलाती है ये सुनकर हैपी बोला अच्छा हुआ भाई जो तमारी दादी का फेवरेट गाना ओ मेरी परम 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 सुन्दरी नहीं था स्कूल की छुट्टी होते एसार और हैपी अपनी क्लास से ग्राउंड की तरफ चाही रहे थे कि तब ही एक आट साल की लड़की जो उन से आगे चल रही थी उसके बैक से वाटर बॉटल निकल कर नीचे किर गई ये देखकर एसार भाग कर उसके पास गया और उसकी वाटर बॉटल उठा कर उसको देते हुए बोला ये ये लो तुमारी वाटर बॉटल नीचे किर गई थी मैंने देख ली थी वो लड़की S.R. के हाथ से water bottle लेते हुए बुली ये कहकर S.R. ने भी उस लड़की के गाल पर किस कर दिया जिससे वो लड़की मुस्कुराते हुए वहाँ से चली गई S.R. और हैपी भी वहाँ से जाने लगे के तभी उसके सामने रॉनी और उसकी गैंग आकर खड़ी हो गई रॉनी S.R. को घूरते हुए बोला ए छोटा पैकेट तेरी हिम्मत कैसे हुई? सुईती को किस करने की? वो मेरी गल्फ्रेंड है उसने मुझे किस किया तो मैंने भी खर दिया और अगर वो तुमारी गल्फ्रेंड है तो उसने मुझे किस क्यों किया? अपसे वो मेरी गल्फ्रेंड है तुमारी नहीं S.R. रॉनी को घूरते हुए बोला ये सुनकर रॉनी गुस्से से S.R. को धक्का देते हुए बोला तू स्वीती को अपनी गल्फ्रेंड बनाएगा तू बनाएगा छोटे पैकेट रुक अभी अभी बताता हूँ तुझे ये मारो इसे जब ये कहकर जैसी रॉनी और उसके दोस्त S.R. को मारने के लिए आगे बढ़े ये सुनकर वो चारो लड़के वही के वही रुक गए लेकिन तभी उनमें से एक ने आ गया कर एक सोर का मुक्का S.R. और हैपी को मार दिया हैपी अपना पेट पकड़ कर बोला मैंने तुम्हें मम्मी कसम दी थी तुमने फिर भी मार दिया तुमारी मम्मी मर जाए गया तभी उनमें से एक लड़का हसते हुए बोला इशकी तो पहले थे ही मम्मी नहीं है इसलिए तो इसने मारा और माय साले को ये सुनकर बाकी के सब लड़के भी हसने लगे और वो लड़का फिर से उन्हें मारने के लिए आगे बढ़ा तब ही Happy फिर से बोला ए रुको, इस बार तुम्हें तुम्हारे बाप की कसम है कोई नहीं मारेगा लेकिन तब ही उस लड़के ने एक और जोर का पंच हैपी को जड़ दिया एपी रोते हुए बोला अब क्यों मारा? अब क्या तुम्हारा बाप भी नहीं है? ये सुनकर दूसरे लड़का बोला है ना इसका बाप? लेकिन वो रोज शराब पी कर इसको मारता है ये तो चाहता ही है कि वो मर जाए ये कहकर वो सभी लड़के फिर से हसने लगे और एसार और हैपी को जोर जोर से मारने लगे एसार चलाते हुए बोला एसार की अवाज सुनकर आहान वहां कर रोणी का हाथ पकड़ कर मोड़ते हुए बोला शुद्रोगे नहीं ना तुम? तेरी हिम्मत कैसे हुए मेरे भाई पर हाथ उठाने की? ये कहकर उसमें एक सूर का मुक्का रोणी को दे मारा अब रोणी और उसके दोस्त अहान से भी मार पीट करने लगे उनको अहान से लड़ते देख तविश भी रोणी के दोस्तों को मारने लगा ये पहली बार था जब तविश ने किसी के साथ लड़ाई की थी आज से पहले वो काफी कमजोर और डरा हुआ इंसान था लेकिन अहान का साथ पाकर अब उसमें भी एक नई हिम्मत आ गई थी अब वो सारे के सारे आपस में एक दूसरे को पीटने लगे कभी कोई किसी को मुक्का मारता तो कभी कोई किसी को लाथ लेकिन जैसी उन्होंने प्रिंसिपल को आते हुए देखा तो वो सारे के सारे तुरंट वहां से 921 हो गए अहान ने भी एसार का हाथ पकड़ा और जाकर अपनी गाड़ी में बैठ गया जो स्कूल की छुटी होते ही उनको लेने आ गई थी जैसे यहान नेसार के साथ स्कूल से घर वापस आया उसने देखा कि उसके दादा दादी उसके पापा और उसकी सौतेली मा सब लिविंग रूम में ही काउच पर बैठे हुए थे उसके दादा दादी आपस में बाते कर रहे थे उसके डैड किसी फाइल में बीजी थे और उसकी सौतेली मा हमेशा की तरह अपने फोन कॉल पर बीजी थी आहान की सगी मा हंसे का उसको जनम देते ही इस दुनिया से चल बसी थी आहान तब बहुत छोटा था और उसके डाध हमेशा ही अपने business में busy रहते थे इसलिए उसके दादा दादी ने उसके डाध की दूसरी शादी रागिनी से करा दी ताकि अहान को मा का प्यार मिल पाए पर उसकी सोतेली मा ने कभी अहान को तो क्या S.R. तक को मा का प्यार नहीं दिया उनको अपनी शॉपिंग और किटी पार्टी से ही फुरसत नहीं मिलती थी और उसके डाड भी बिजनस में ही बीजी रहते थे इसलिए आहान बस अपने दादा दादी के ही क्लोस था जैसे S.R. ने देखा कि उसके डाड और बाकी सब लिविंग रूम में ही है तो उसे समझ में आ गया कि उसकी शामत आने वाली है इसने वो दादी दादी कहते हुए जट से अपनी दादी की गोद में चड़ गया S.R. को देख दादी प्यार से उसका माथा चुमते हुए बोली अरे मेरा सनम मेरा प्यारा बच्चा आ गया वापस तब ही आहान अपने डाद के पास आते हुए बोला डाद ये देखिए आज हमारा रिपूट कार्ड मिला है आहान का रिपूट कार्ड देख उसके डाद उसकी पीट थपथपाते हुए बोले लेकिन तुरंट बाद ही वो S.R. का रिपोर्ट कार्ट देखकर गुस्से से बोले वाट रबिश ये क्या है S.R. तुम्हारा रिजल्ट इतना खराब क्यूं है किसी एक सब्जेक्ट में भी तुम्हारे मार्क्स अच्छे नहीं है अपने भाई को देखो हर बार की तरहां इस बार भी फरस्ट आया है और एक तुम हो हमारा एक लड़का उपर से फरस्ट आता है तो एक लड़का नीचे से अपने डैड की डाट सुनकर S.R. ने अपनी दादी की गोद में अपना मूँ छपा लिया ये देखकर दादी S.R. के सर को सहलाते हुए बोली अलोक क्यों ढांट रहे हो बच्चे को कम से कम फस्ट आ रहा है न उपर से आये या नीचे से क्या फर्क परता है और वैसे भी इतना बड़ा एंपर है हमारा अपनी मा को S.R. की साइड लेते देख मिस्टर आलोक रॉय बोले मा आपने ही से सर पर चढ़ा रखा है इसलिए इसकी ये हरकते हैं ऐसे तो बड़े होकार एक दिन सब कुछ लुटा देगा फिर वो S.R. और आहान के बिखरे बाल ये सुनकर मिस्टर आलोक रॉय S.R. को डाटते हुए बोले हाँ, बस तुम ये ही करना दूसरों से लड़ाई जगडा सरूर तुमने ही कुछ हरकतें की होंगी पढ़ाई लिखाई तो तुमसे होती नहीं बस शैतानिया करना ही आता है और आहान तुम, तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है इसके लिए किसी से भी जगडा करने की चपचाप अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो अपने डाट को डाटता देख, S.R. रोने लगा ये देखकर आहान बोला आहान की बात सुनकर आहान के डाट बिना कुछ कहे वहां से जाने लगे तब ही उन्होंने देखा कि S.R. की माँ अभी भी फोन पर ही लगे हुई है जैसे उसे किसी से कोई मतलब भी नहीं था ये देखकर आहान के डाट चला कर बोले और एक ये है जो हर वक्त बस अपने फोन और अपनी पार्टीज में बिजी रहती है तुमसे तो खेर कोई उमीद ही नहीं है तुम्हारी नजर में तो S.R. का होना ना होना एक बराबर है तुम्हें तो अपनी खिटी पार्टीउं से ही फुरसत नहीं है और ये कहते हुए वो गुस्से से बाहर चले गए ये देख कर S.R. की मौ मुह बनाते हुए बोली और फिर वो S.R. को रोते हुए देख कर बोली इधर आओ, ममा के पास आओ लेकिन इससे पहले कि S.R. अपनी मा के पास जाता उससे पहले ही उनका एक कॉल आया और वो तूसरी साइट चली गए अब S.R. अपना मुह लटका है अपने कमरे की तरफ जाने लगा ये देखकर दादी भी उसके पीछे-पीछे कमरे में चली गई उन्होंने देखा कि S.R. बैट पर बैठा सुबक रहा है ये देखकर दादी बोली अरे, मेरा सनम ये सुनकर S.R. रोते हुए बोला मज़े कोई प्यार नहीं करता दादी सबके सब भाया कोई प्यार करते है पापा भी हमेशन मुझे दाटते रहते और ममा भी अपनी पाटी इसमें बिजी रहती है मैं मर क्यों नहीं जाता कोई मुझे प्यार नहीं करता कोई नहीं करता ये सुनकर दादी S.R. के आज़ो पूछते हुए बोली नहीं बेटा, ऐसा नहीं बोलते कौन कहता है आपसे कोई प्यार नहीं करता आपके दादू आपको प्यार करते हैं आपका भाई आपको कितने प्यार करता है और आपकी दादी दादी तो सबसे ज्यादा आपसे ही प्यार करती है मेरे बच्चे तब ही उसके दादा जी भी उसके कमरे में आए और प्यार से उसके सर पर हाथ फेड़ते हुए बोले कोई बात नहीं बच्चे तुम पढ़ाई पर थोड़े अच्छे से ध्यान तो तुम्हारी डैट की तो आदत ही है चिलानी की उसको काम ही इतना होता है कि गुस्स अहार वक्त उसकी नाक पर होता है अब तुम अच्छे से बढ़ाई करोगे तो ही तो बड़े होकर बिजनेस में उसका हाथ बटाओगे फिर देखना वो तुम पर बिल्खुल कुस्सा नहीं करेगा समझें? ये सुनकर एसार अपनी दादी की तरफ देखते हुए बोला अच्छी दादी आप सबसे ज़्यादा मुझसे प्यार करते हो भया से भी ज़्यादा हाँ दादी सबसे सबसे ज़्यादा आप से ही प्यार करती है ये कहते हुए S.R. मुस्कुराते हुए अपनी दादी के कले लग गया कुछ दन बाद स्कूल में न्यू सेशन शुरू हुआ टॉनी और उसके दोस्त आज फिर से केट के सामने खड़े नए आये बच्चों को परिशान करने में लगे थे कि तभी एक 6-7 साल की क्यूट सी बच्चे अपने हाथ में एक कॉटन केंडी फ्लॉस पकड़े हुए अंतर आए चबी चिक्स दो चोटी और पिंक कलर की छोटी सी फ्रॉक पहने वो बिल्कुल किसी बाबी डॉल सी लग रही थी रॉनी और उसका पूरा ग्रॉप तो आंके फाड़ फाड़ कर उसे देखे जा रहा था एसार ने भी जैसे ही उधर देखा उसकी आँखों में चमाका गई और वो मुस्कुराते हुए बोला कितनी ब्यूटिफॉल आ ये एकदम बापी टॉल की जैसे अब तो यही बनेगी मेरी कल फ्रेंड तो कौन थी ये लड़की जिसकी एंट्री होते ही पूरा स्कूल उसका देवाना हो चुका था और क्या S.R.S. पर भी अपना जादू चला पाएगा जानने के लिए सुनते रहे तो हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और सुनते रहिए तू जान है आरजे लिवांश के साथ साथ ही ठैंक्स बटन को प्रेस कर मजे सपोर्ट कीजे अब तू ही जुन्दगी है तू जान है